नमस्कार। आज के समय में, प्रेजेंट टाइम में हर महिला को, हर वुमन को आत्मनिर्भर, सेल्फ डिपेंड होना क्यों जरूरी है? पैसे के मामले में पुराने टाइम में क्या होता था, लोग क्या कहते हैं, लड़कियों को पढ़ा के क्या करना है, आगे जाकर खाना ही तो बनाएगी। लेकिन आज के टाइम में, प्रेजेंट टाइम में सिचुएशन बदल चुकी है। आज के टाइम में हर महिला को आत्मनिर्भर होना जरूरी है पैसे के मामले में। और क्यों जरूरी है अभी मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि पास्ट टाइम बिल्कुल डिफरेंट था और जो वर्तमान में टाइम चल रहा है बिल्कुल डिफरेंट है। पुरानी सोच अब लोगों की बदल चुकी है, नई आ चुकी है। हर वुमन को सेल्फ डिपेंड क्यों होना चाहिए पैसे के मामले में, आप ये देखिए, अभी मैं आपको बताऊंगा। ध्यान रखना, अनहोनी कभी कह कर नहीं आती है। आपके पति का बहुत अच्छा बिजनेस चल रहा है, परिवार में सब कुछ संपन्न है, सब कुछ सम, सम, अच्छा है, लेकिन क्या पता किस वक्त क्या नौबत आए, बिजनेस फेल हो जाए, परिवार में ऐसी कोई भयंकर बीमारी आ जाए, बहुत सारे पैसों की जरूरत पड़े, बेटा बेटी आपको भाव न दे, तो फिर आप क्या करोगे? समय कभी कह के नहीं आता। किसी कारण से बिजनेस फेल हो गया, नौकरी छूट गई, पैसों की तंगी आ गई, तो फिर आप क्या करोगे? आप महिला और आप सेल्फ डिपेंड हो, आपके पास कुछ पैसे हैं तो आप अपने परिवार की भी मदद कर पाओगे, आप अपने पति की मदद कर पाओगे, आप अपने सास ससुर की मदद कर पाओगे, आप हर किसी की मदद कर पाओगे अगर आपके पास पैसा है तो। भगवान करे सब कुछ अच्छा चले, लेकिन कुछ अनहोनी हो गई तो आप उस वक्त क्या करोगे? इसलिए आपको सेल्फ डिपेंड होना बहुत जरूरी है। अगर आप महिला हैं तो आपको पैसों के मामले में सेल्फ डिपेंड होना जरूरी है। अगर आप पैसों के मामले में सेल्फ डिपेंड है ना, तो आत्मसम्मान आपका बरकरार रहता है। ध्यान रखना, आपका आत्मसम्मान कभी-कभी गिर जाता है अगर आप पैसों के मामले में सेल्फ डिपेंड नहीं है। मान लो आपके पीयर में आपके मम्मी पापा को पैसे की जरूरत पड़ी, आपके भाई को पड़ी, आपकी बहन को जरूरत पड़ी, आपके दोस्तों को जरूरत पड़ी, तो क्या हर बार आप अपने पति से मांगोगे, आप अपने सास ससुर से मांगोगे? आपके पास कुछ पैसे हैं तो आप उनको दे सकोगे, उनके मुश्किल समय में साथ दे सकोगे। अगर आप ऐसे कामों के लिए बार-बार अपने पति से पैसे मांगोगे ना, तो आपका आत्मसम्मान को आपको ठेस पहुंचेगी। हो सकता है कि बार-बार आपका पति भी मना कर दे। इसलिए आत्मसम्मान तभी बरकरार रहता है ना जब आप पैसों के मामले में सेल्फ डिपेंड हो। मान सम्मान और प्रतिष्ठा बढ़ती है। जो वुमन, जो महिला जॉब करती है, बिजनेस करती है या पैसों के मामले में सेल्फ डिपेंड होती है ना, उसकी प्रतिष्ठा दूसरी महिलाओं से ज़्यादा होती है। आप अपने आस पड़ोस, समाज में या आप रिश्तेदारी में कहीं पे भी देखना, जो महिला, जो लेडीज जॉब करती है या जो लेडीज बिजनेस करती है, जो पैसे के मामले में सेल्फ डिपेंड है ना, उसकी वैल्यू दूसरी महिलाओं से ज़्यादा होती है। उसकी समाज में, दोस्तों में, परिवार में, हर जगह उसकी इज्जत होती है। ध्यान रखना, पैसों के मामले में सेल्फ डिपेंड होना आपकी मान सम्मान और प्रतिष्ठा को आगे बढ़ाते हैं। खुद को कभी बेसहारा समझने की नौबत नहीं आए। कभी-कभी क्या होती है, महिला घरेलू हिंसा का भी शिकार होती है। छोटे-छोटे पैसों के मामले में घरेलू हिंसा का शिकार होती है। बेटा बेटी उनको भाव नहीं देते, उनको जब छोटी-छोटी ज़रूरत के लिए उनको पैसा नहीं देते, तो महिला क्या अपने आप को बेसहारा समझती है। उस वक्त वो रिक्रिएट करती है, यार मेरे पास भी पैसा होता तो बहुत अच्छा होता। जीवन के अंतिम समय के लिए भी जरूरी है, ध्यान रखना। वैज्ञानिकों ने एक रिसर्च में पाया है कि पति से ज़्यादा पत्नी की उम्र लंबी होती है। अधिकतर पति दुनिया से जल्दी चले जाते हैं और पत्नियां लंबे समय तक जीवित रहती हैं, महिलाएं लंबे समय तक जीवित रहती हैं। तो उस वक्त जब आप जीवन के अंतिम समय में आपके पास पैसा नहीं होगा, आप सेल्फ डिपेंड नहीं होगी पैसों के मामले में, तो आपकी सहारा कौन बनेगा? आपका पति तो होगा नहीं। उस वक्त आपका सहारा सिर्फ आपका पैसा बनेगा। तो ये कुछ बातें हैं कि महिलाओं को आत्मनिर्भर होना क्यों जरूरी है पैसों के मामले में। अगर आप पैसों के मामले में आत्मनिर्भर होगी ना, तो आपकी हर जगह मान सम्मान प्रतिष्ठा और हर जगह आप आराम से पैसों के मामले में कभी भी अनसिक्योर फील नहीं करोगी।